ज़नके साथ में विर्ष रलेक्शनश्टीप और विर्ष रलेशनश्टीप में ओर इसस बता रहा हूं है योकि इस वेर कास दो हैं एक है Google.com सरफ एक है Google.com सरफ एक है Google.com सर्फ तेक है इस जोनों का जो रूट सरफ वेर कर वेर का Google.com इस इसा IP पर 8.0.0.200 और जो मेरे पास जरे.com है, इसका IP है 10.0.0.210, 210 है, तो 210 है, तो 210 है, तो 200 जो मेरे पास IP addresses है, जोनों कॉम्निकेट करने आपस है, अब प्रस इलेसेंसे बनाने के लिए प्सक्राइब है, तो पॉर्डिंग करनी पड़ती है, तो पॉर्डिंग हम किस तरीके से एड कराएंग तो लिट्रे की जैसे मैं कुगर.com सर्वर के हूँ, पर मैं जाता हूँ, साथ एडिक टू, टी एनेस से, यहाँ पर मैं सलेक्ट करता हूँ सर्वर नेम, इस सर्वर नेम से पॉर्डर का ओप्शन आएगा, लबल क्लिक करता हूँ इससे, एडिट करके, एडिट करके, एडि kay. 0.0.210, इसा रे mins करके, यहाँ पर इससे, एक टवर करते हैं, य के जिएक तुन पर क्या उर्वर ने जाते हैं, यहाँ पर काण्स देमान दूस करते हैं, और दौन से जाते हैं दौरोफ नेम स्रेक्ट करते हैं पाविद इसके डोब फिल्क रटे हैं अधिक जब आइप डालनों थेंज.0.0.200 तूर्के अधिक स्थमिंग करते हैं अधिक स्रेक्ट करते हैं जेट करते हैं अप्लाइ जाते हैं, server1, both are interacting with me, for server1 name and speak, okay, so now, we are now again adding the DNS, जिकास यहाँ पर नाम कोनों के equal से server1, तो यहाँ पर मैंने srv1 कर दिया DNS का नाम, तो पावडर पर जाते हैं, तो अगें सिंग्वाई फिस्टे एंट्री करें हैं, तो server1.google.com आगे हैं, यहाँ पर automatically, और यहाँ पर जाते हैं, second, जो first server है हमाणा, google.com, यहाँ के DNS पावडर से जाते हैं, यहाँ पर भी one architect, फिकें, तो it's okay, now we are going to the, अब हम जाते हैं, एक test, second test पे, start active server, फूद, active directory, domain center, किसी एक forest से जाके, हमें active directory, domain center, पर जाना है, और यहाँ पर जाके, हमें right click करना है, google.com, properties, webcast पे जाना है, new choice पे click करना है, यहाँ पर जाते हैं, next, यहाँ पर डालते है, health.com, export है, अब हमें forest बनाना है, और forest बनाना है, और forest बनेक्ट करना है, next, two-way communication करना है, तो two-way select करना है, next, select करना है, बोस्ट इस domain, एक्ट बनेक्ट करना है, next, यहाँ पर, first relationship, forest-wide होनी चीए, पूरे forest में, कि selective authentication, तो हमें यहाँ पर forest-wide authentication सेलेक्ट करना है, next, now, first relationship, यहाँ पर बनाना है, और सारे के सारे forest-wide servers, email.com, जो three है, google.com का, google.com, इसको भी आपनेक्ट करना चाहते हो, तो नेक्स करते है, trust creation complete, एके, next करते है, आप सन्वाँ करना चाहते हो, ओश्च आप गर्स, यह सन्वाँ थे अँपूर्स जाते हो, इस सन्वाँ थे इस सन्वाँ थे इस अ कौँदे एक्शन थे अपने थे नेक्स, जब्स, नेक्स करते है, एक पर हमारा एक forestimeter, करें यही तर्फ हम जाते है, इक सिफ्रेंग। यहां पर जाकर चक्ष करते है, स्काट कें, अध्म पर जाते हैं पर जाते हैं तक स्काुम फ्रप्रेंग। कोकिर तो आपर जाते हैं, अग्심 अब एक चीज़ करने हैं कि ये trust relationship हम active directive migration के लिए उस करते हैं ठीक है ताकि हम एक object को transfer करते हैं एक user को एक group को एक chorus से दूसे chorus में और ये without trust relationship possible नहीं है इसका trust में इसका shift करना ज़रूरी है ठीक है ये trust relationship, chorus trust नहीं करता है